नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल पांचाल हमारे YouTube channel Drrago Study में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज है 15 अगस्त और हम जो है अपना 73वां जो है स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं और साथ में ही रक्षाबंधन का भी जो है पवित्र उपलक्ष्य साथ में है। दोस्तों इन सभी की आपको जो है बधाई हो। दोस्तों आपके लिए एक नई वैकेंसीज आई है, उसकी मैं आपको यहाँ पर डिटेल बता देता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। 1000 से ज़्यादा वैकेंसीज आई हैं Haryana state cooperative apex bank limited में जो है आपकी वैकेंसीज आई हैं। जी हाँ सर, दोस्तों यहाँ पे 1000 से ज़्यादा इसमें वैकेंसीज हैं। तो देखिए आपके फॉर्म यहाँ पर जो वो भरे जाएंगे, रजिस्ट्रेशन जो आप कर सकेंगे वो 14/8/2019 से लेकर 31/8/2019 तक जो फॉर्म भर सकेंगे। तो इसका एडवर्टाइजमेंट जो नंबर है वो है 8/2019 और जो आप फीस है वो भी आप 31/8/2019 तक ही जो भर सकेंगे। और इसका जो एग्ज़ाम है वो हो सकता है, जो प्री एग्ज़ाम होगा वो सिर्फ क्लर्क की वैकेंसीज में एक है और उसमें कई तरह की वैकेंसीज और भी हैं। तो जो क्लर्क की वैकेंसी है उसके लिए जो यहाँ पर प्रीलिमिनरी जो आपका एग्ज़ाम होगा वो हो सकता है अक्टूबर या फिर नवंबर 2019 में संभावित तारीखें हैं। और जो आपका मेंस होगा या फिर इसके अलावा जो और भी वैकेंसीज हैं उनके बारे में बताऊंगा, उनका एग्ज़ाम की जो अभी डेट है वो अभी नहीं बताई गई है, वो बाद में जो बताई जाएगी। तो ये वेबसाइट का लिंक यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, वहाँ से आप जो है विजिट करके इसके लिए जो अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए एक बार मैं वैकेंसीज़ के बारे में बताऊं, कौन सी वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है। देखिए 790 वैकेंसीज जो है वो है इसमें क्लर्क की। तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर दिखाई गई हैं और इसके बाद जो है कैटेगरी वाइज भी जो है इनको बांटा गया है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनका स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हैं। देख लीजिए आप यहाँ पर जिले वाइज कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो अलग कुछ और जो ज़िले रह जाते हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऊपर, ठीक है, ये देख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर जो 123 वैकेंसीज हैं वो है जूनियर अकाउंटेंट की, तो इनका भी स्क्रीनशॉट आप लेके रख सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट वाइज और कैटेगरी वाइज कितनी वैकेंसीज हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर 35 वैकेंसीज जो है वो है इसमें सीनियर अकाउंटेंट की, तो इनकी भी पूरी लिस्ट आप यहाँ पर देख सकेंगे जिले वाइज, ठीक है। तो अब देखिए 30 वैकेंसीज जो है यहाँ पर है असिस्टेंट मैनेजर, ठीक है, डेवलपमेंट ऑफिसर की, ठीक है, इसमें भी यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। अब देखिए इनका जो सैलरी स्केल रहेगा और जो उसकी क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है पोस्ट वाइज आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो क्लर्क की वैकेंसी है उसमें आपके जो है अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन की है यानी कि बीए अगर आपने किया तो 55% मार्क्स आपके होने ज़रूरी हैं। अगर आपने कॉमर्स से किया है जो ग्रेजुएशन आपकी यानी कि, ठीक है, तो उसमें जो आपको 50% मार्क्स होने आपके ज़रूरी हैं और हिंदी और संस्कृत का ज्ञान आपको होना ज़रूरी है 10वीं क्लास में, ठीक है। और जो आपकी सैलरी रहेगी वो 35,400 रुपये प्लस से जो स्टार्टिंग होगी और जो कि मैक्सिमम 1,12,400 रुपये तक जा सकती है। अब जूनियर अकाउंटेंट की बात करें तो जो इसमें BCom या BA जो है आपकी होनी ज़रूरी है मैथ के साथ में, ठीक है।
या फिर आपकी BSc होनी ज़रूरी है मैथ के साथ में। 55% मार्क्स आपके होने ज़रूरी हैं। अगर BTech किया है तो 60% मार्क्स ज़रूरी हैं। सैलरी स्केल की बात करें 35,400 रुपये से 1,12,400 रुपये तक। सीनियर अकाउंटेंट की बात करें तो 55% मार्क्स आपके होने ज़रूरी है कॉमर्स से या फिर साइंस जो आपकी होनी चाहिए मैथ के साथ में, ठीक है। या फिर BA आपकी होनी चाहिए मैथ के साथ में और 3 साल का जो इसमें, या फिर आपका जो है 3 साल का एक्सपीरियंस हो, ठीक है। या फिर आपकी जो है 50% जो मार्क्स हैं वो आपके होने ज़रूरी हैं MCom में या फिर MA में मैथ के साथ में, ठीक है। तो 35,400 रुपये से लेकर जो है 1,12,400 रुपये तक आपकी सैलरी रहेगी इसमें भी। तो देखिए असिस्टेंट मैनेजर डेवलपमेंट ऑफिसर की यहाँ पर बात करें तो इसमें भी बहुत सारी इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो बताई गई है, क्या कुछ आपकी होनी ज़रूरी है। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पर इनमें से कोई भी एक होनी ज़रूरी है, ठीक है। तो किसी भी क्वालिफिकेशन के साथ आप ये फॉर्म भर पाएंगे। आप देखिए लेवल 7 की बात करें तो उसका जो सैलरी स्केल है लेवल 7 का है, जिसमें कि सैलरी स्केल ज़्यादा है, यानी कि 44,900 रुपये प्लस से जो आपकी स्टार्टिंग होगी, जो कि 1,42,400 रुपये तक जो आपकी हो सकती है। तो यहाँ पर अगर आपकी पोस्टिंग ज्वाइनिंग जो हो जाती है तो आपको SETC का जो यहाँ पर जो कोर्स है वो आपको जो है करना पड़ेगा, वो टेस्ट जो आपका वो कल जो क्लियर है वो करना पड़ेगा, जो कि कंप्यूटर का है। तो हार्टोन के द्वारा जो ये लिया जाता है, ये आपको जो है ज़रूर क्लियर करना पड़ेगा बाद में। अब देखिए यहाँ पर जो आपकी एज इसमें क्या कुछ चाहिए, तो 18 साल से 42 साल के बीच में जो आपकी एज है वो होनी ज़रूरी है, लास्ट डेट के अनुसार जो फॉर्म की लास्ट डेट है। तो अब देखिए यहाँ पर छूट भी रहेगी कुछ, यहाँ पर SC BC के जो कैंडिडेट है उनको छूट भी रहेगी, जो मैक्सिमम एज में छूट मिलती है। और देखिए यहाँ पर जो आपकी फ़ीस है कितनी, क्या कुछ फीस भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ फॉर्म भरने की फ़ीस। तो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट है उनको 600 रुपये की फ़ीस इसमें भरनी पड़ेगी और 300 रुपये की फ़ीस जो है वो भरनी पड़ेगी SC BC यानी कि BCA और BCB जो यहाँ पर रह जाते हैं, और EWS के जो कैंडिडेट हैं उन सभी को जो है 300 रुपये की फ़ीस भरनी पड़ेगी, ठीक है। और जो नो फीस दिखा रखी है यहाँ पर देखिए यहाँ पर कि जो एक्स सर्विस मैन है उनको कोई फीस यहाँ पर नहीं देनी है, ठीक है। तो उनकी जो कम्प्लीटली इसमें छूट रहेगी फीस में। तो इसका क्या कुछ सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, इसका सिलेबस क्या रहेगा, इसका जो एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, उसके लिए जो है नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा। तो तब तक जो आप अपना फॉर्म भरिए और जो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।